आइए, अगर आप क्वेश्चनर देखें तो इस बार का क्वेश्चनर कुछ अलग किया गया है। पिछला क्वेश्चनर और इस क्वेश्चनर में दो बड़े अपडेट्स हैं। पहला अपडेट, मैंने हर टॉपिक के आगे एक, उस टॉपिक का क्या डाल दिया है, उस टॉपिक का बहुत सिंपल सा रिवीजन डाल दिया है पूरा का पूरा। मतलब कोई भी बच्चा अगर इन टॉपिक्स को भी उठाए और ये फटाफट रिवाइज करके प्रोविजन रिवाइज कर ले तो वो प्रोविजन भी कंप्लीटली रिवाइज कर पाएगा। मतलब पहले वो आ करके प्रोविजन रिवाइज कर ले और उसके बाद solve question and answer solve कर ले, उसका पूरा का पूरा प्रिपरेशन हो जाएगा। और ऐसा सिर्फ पहले चैप्टर के लिए नहीं किया, हर चैप्टर के लिए किया है। यस, ऐसा सिर्फ पहले चैप्टर के लिए नहीं किया, हर चैप्टर के लिए किया गया है। तो let us start. कुछ क्वेश्चंस हम लोग फटाफट देखेंगे, कुछ क्वेश्चंस को आपको होमवर्क दूंगा, कुछ क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करेंगे। यस, तो आ जाओ क्वेश्चन एंड डिस्कशन के ऊपर। Question number 1, Raj has a total income of 13 lakh rupees comprising of income from house property and interest on fixed deposit. Compute his total income. HP income और एफडी इनकम बताई हुई है, यानी अगर कुछ नहीं दिया है तो हम कंप्यूटेड मान के आगे बढ़ सकते हैं। उन्होंने तीन एंगल से इसे निकालने बोला है। अगर उसकी एज 37 है, अगर उसकी एज 65 है और अगर उसकी एज 83 है तो उसके लिए tax निकालिए। तो ठीक है सर, ये समझते हुए कि उसने नया जो प्रोविजन है इंडिविजुअल्स के tax रेट का वो उसने ऑप्ट नहीं किया। चलो जी, हम कि तीनों में से किसी भी एक का उठा लेते हैं। चलिए एज 65 इयर्स का उठा लेते हैं और उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। सर 13 लैक्स अगर उन्होंने दिया है, टोटल इनकम 13 लाख रुपीस दिया है, तो अप टू 10 लाख रुपीस तक का tax आपको पता है one lakh ten thousand, one lakh ten thousand. Sir कैसे निकाला ये? Up to the first 3 lakh nil, next 2 lakh पे 5%, 10,000, नेक्स्ट 5 लाख पे 20%, 1 लाख। सो पहले 10 लाख रुपए तक का tax आएगा 1,10,000। आपका बैलेंस कितना बच रहा है सर? 3 लाख। इस पे tax रेट क्या आएगा मालिक? 30%। Is this 90,000? Yes, is this 90,000? Total amount 2 lakh, add HEC at the rate of 4%, 8,000, total amount two lakh eight thousand. Everybody yes और नो? साथ साथ में सॉल्व करते जाइए, मजा आएगा। ये रहा, अगर उसकी एज 65 इयर्स है तो उसका tax 2,08,000 आएगा।
डन। नॉर्मल सिटीजन के लिए और सुपर सीनियर सिटीजन के लिए आप कंप्यूट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Question number 2, compute the tax liability of Raja, 42 years की एज है, जिसकी इनकम 51,50,000 है for the assessment year 22-23। Assume करते हैं ये उसकी इनकम में सैलरी कंप्राइजेस है, हाउस प्रॉपर्टी है and interest from saving bank account है। Yes, assume that Raja has not opted for provisions of 115 BAC। Now दो बातों को आपको फोकस करना है। सबसे पहली बात, इंटरेस्ट ऑन सेविंग अकाउंट। अब जिस बच्चे ने टोटल इनकम ऑलरेडी पढ़ लिया होगा उसका दिमाग स्ट्राइक करेगा कि यहाँ पे 80 टीटीए लगाना है। वैसे आपको कुछ नहीं लगाना क्योंकि प्रॉब्लम ने आपको डायरेक्टली टोटल इनकम दी है, तो आपको सिर्फ tax कंप्यूट करके उनके सामने रखना है। यस, आपको सिर्फ tax कंप्यूट करके क्या रखना है, उनके सामने रखना है। अब 51,50,000 है, मतलब इनकम स्लाइटली आपके मार्जिनल रिलीफ के अमाउंट से ऊपर गई है, इनकम स्लाइटली आपके मार्जिनल रिलीफ के अमाउंट के ऊपर गई है, तो आपको यहाँ पे क्या एप्लीकेबल है, मार्जिनल रिलीफ भी एप्लीकेबल है। आपको यहाँ पे क्या एप्लीकेबल है, मार्जिनल रिलीफ भी एप्लीकेबल है। यस, चेक करो, चेक करो। सो 51,50,000 हम क्या करते हैं, अप टू 50 लाख tax निकालते हैं। एवरीबॉडी चलो एक पेज लो, पेज के ऊपर सॉल्व करके देखो। 51,50,000 है तो आप 50 लाख तक का tax कंप्यूट करेंगे, प्लस उसके अंदर में एडिशनल इनकम ऐड कर देंगे। एवरीबॉडी एडिशनल इनकम ऐड कर देंगे। एवरीबॉडी निकालो 50 लाख रुपीस तक का tax कितना आता है। 50 लाख में से 10 लाख का tax आपको पता है, एज 42 है, मतलब सीनियर सिटीजन नहीं है। यस, चेक करो। If this is done, यह आया 13,12,500, से यस। 50 लाख तक का tax आया 13,12,500। इसमें आप अपनी पूरी एडिशनल इनकम को जोड़ दीजिए 1,50,000 की। Now your total come to 14,62,500। इसमें 4% का एचईसी जोड़ दीजिए। Is your tax comes to 15,21,000। Everybody जल्दी से बताओ प्रभु, क्या आपका भी tax 15,21,000 आ रहा है, हाँ या ना? देखिए बस इसी तरीके से आपको निकालना है। आपके मन में एक सवाल जरूर आ सकता है प्रभु इस पॉइंट पे कि ये कैसे पता चलेगा कि भैया, अ, you know amount had striked marginal relief. आपको सिर्फ ये देखना है कि क्या आपका जहां पे सरचार्ज स्ट्राइक करता है इनकम स्लाइटली क्या वहां पे थोड़ी सी ऊपर ही है। अब ये थोड़ी सी ऊपर तो ट्रायल एंड एरर का मेथड होता है, बट आपको ये देखना जरूर पड़ेगा कि क्या इनकम स्लाइटली थोड़ी सी ऊपर है। बस इतना करके आप अपना काम कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री हमने कल ही कर लिया था, क्वेश्चन नंबर फोर भी हमने कल ही कर लिया था। Let us come to question number five. Let us come to question number five. Compute the tax liability of Rajesh having total income of five lakh two thousand for the assessment year, assuming that the total income comprises of salary income, house property income and FD and has not opted for 115 BAC. अब अगर पांच करोड़ की इनकम की बात कर रहे हैं तो इनकम स्लाइटली ही ऊपर जा रही है। क्या करेंगे आप मुझे बताइए? आप पांच लाख रुपए तक, सॉरी, पांच करोड़ रुपए तक का tax कंप्यूट करेंगे, इसके अंदर में सरचार्ज भी ऐड करेंगे 25% तक का, प्लस एडिशनल इनकम ऐड कर देंगे। कुछ याद है? कल ही हमने किया था, कुछ याद है? चेक करो प्रभु, निकालो जल्दी से। डन है बच्चे? Anybody with the answer? Anybody with the answer? बिल्कुल सर, यही फॉर्मेट आप यूज कर सकते हो। चलो tax निकालो, tax on 5 crore along with a surcharge of 25%. 5 crore तक का tax निकालिए along with a surcharge of 25%. Does this comes to 18515625? इसमें आप ऐड कर दीजिए आपका एडिशनल इनकम 18715625। इसमें आप एचईसी जोड़ लीजिए at the rate of 4%। Your final answer should come to, check प्रभु, आपका फाइनल आंसर ये आना चाहिए जो यहाँ है। Is that done? चलो जी, यहां तक के सबको क्लियर? आइए, मार्जिनल रिलीफ कंपनीज के साथ भी वर्क करता है क्योंकि मार्जिनल रिलीफ ऑल असेसी पे एप्लीकेबल है। तो क्या कभी आपने ऐसे क्वेश्चन सॉल्व किए हैं कि कंपनीज के साथ मार्जिनल रिलीफ कैसे वर्क करेगा? आइए सॉल्व करवाते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए साहब मेरे साथ। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए, ये कंपनीज का tax प्लस मार्जिनल रिलीफ का क्वेश्चन है। मतलब एक बेहतरीन क्वेश्चन है आपके सॉल्व करने के लिए, एक बेहतरीन क्वेश्चन है आपके सॉल्व करने के लिए।
उदित बेटा आप थोड़ा सा लेक्चर में ध्यान दो, आप हर दो मिनट बाद वही क्वेश्चन पूछ रहे हैं जो लेक्चर में मैंने ऑलरेडी कहा है। उदित मेरे से पूछ रहे हैं सर कितनी इनकम पे पता लगेगा कि मार्जिनल रिलीफ करना है। बेटा अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले इसको डिस्कस किया कि आपको ये ट्रायल एंड एरर करना पड़ेगा जहां पे आपकी इनकम स्लाइटली, इनकम को चेक करो और इनकम क्या स्लाइटली पांच करोड़ के हिसाब से अगर दो लाख अगर आप देखोगे तो ये बहुत स्लाइटली इंक्रीज कर रहा है। ऐसे केस में आप मार्जिनल रिलीफ अप्लाई कर सकते हो। Company's marginal relief available to X, compute the marginal relief available to X Limited. Yes, a domestic company assume that total income is 1 crore 1 lakh. अब 1 करोड़ 1 लाख यहाँ पे आपको क्लियर कट पता है इनकम स्लाइटली ही ऊपर जा रही है, uh, you know surcharge limit पे। And total income does not include any income in the nature of capital gain. Assume that the company has not exercised the option of special rates. Gross receipts in 1920 is 402 crore. बताइए कंपनी का 1920 में टर्नओवर 400 करोड़ के ऊपर है, मतलब कंपनी का tax रेट क्या हुआ 30%। कंपनी का tax रेट क्या हुआ 30%। ये लाइन आपको यहां पे स्ट्राइक करनी चाहिए कि कंपनी का tax रेट मालिक 30% पे पहुंच गया। अब 1 करोड़ 1 लाख, 1 करोड़ 1 लाख आप ध्यान से देखिएगा, यस अब ध्यान से देखिएगा, total income 1 crore 1 lakh, total income 1 crore 1 lakh, the tax payable on total income will be, चलो आप 1 करोड़ पे tax निकालिए, 1 करोड़ तक के अमाउंट पे tax निकालिए इंटू 30%, ये कितना आया बेटा 30 लाख रुपीस आया। यस, इसमें आप क्या करोगे, आपने जितना एडिशनल इनकम अर्न किया है उतना जोड़ दो, प्लस 4% जोड़ दीजिए, आपका टोटल tax चेक करिए कितना आया, कितना आया। The tax payable on total income will be, the tax payable on total income of 1 crore 1 lakh computed at the rate of 32.1%. Yes, 32.1% is 3242100 अगर हम नॉर्मल तरीके से जाए तो। However, the tax cannot exceed 31 lakh. 31 lakh कैसे बेटा? 31 लाख कैसे बेटा? 31 लाख कैसे? सिंपली आप सोच करके देखिए, 1 करोड़ तक का tax प्लस आपने जितना एडिशनल इनकम अर्न कर दिया उतना आप पूरा का पूरा ऐड कर देंगे, उतना आप पूरा का पूरा क्या कर दोगे, ऐड कर दोगे। Yes, so that is 30 lakh payable on total income of 1 crore plus 1 lakh being the amount of total income exceeding 1 crore. Therefore the tax payable will be 31 lakh. The marginal relief is one lakh forty-two thousand one hundred. The marginal relief is one lakh forty-two thousand one hundred. Obviously यहाँ पे सेस जोड़ा नहीं गया है, इसमें सेस भी जुड़ेगा। यहाँ पे सेस जोड़ा नहीं गया है, यहाँ इस पे सेस भी जुड़ेगा। Tax पेबल कितना आएगा, 31 लाख। यहाँ पे आप लिख करके रख सकते हैं प्लस HEC at the rate of 4%। तो फाइनल आंसर जो रहेगा आपका वो अकॉर्डिंगली आएगा। Question number 7, take it as homework. Question number 8 छोटा सा क्वेश्चन है, अ, रिबेट पे based, take it as homework. Question number 9 पे आइए, असेसी। थ्योरी क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं और क्वेश्चनर के अंदर में मैंने थ्योरी भी रखा हुआ है। असेसी याद करके देखो, every person who is liable to pay the tax deemed to be an assessee and assessee in default, ये तीन कैटेगरी आती है। Assessee means every person by whom any tax or other sum is payable under the act. In addition, the term include, the term include every person who is deemed to be an assessee and every person who is assessee in default. Yes, it includes every person in respect of whom assessment of his income, loss or amount of refund is carried out. Every person who is liable to pay tax में automatically ये include हो जाता है। So every person who is liable to pay the tax deemed to be an assessee and assessee in default. Right? बच्चा पूछ रहा है सर हम कौन सी मेथड यूज कर सकते हैं मार्जिनल रिलीफ के सोल्यूशन के लिए, आपकी या साइड में की हुई? सर आप दोनों में यूज कर लीजिए, इसका कोई पर्टिकुलर फॉर्मेट नहीं है tax कंप्यूट करने का। तो मॉड्यूल में जो दिया है आप वो भी यूज कर सकते हो, यहाँ जो दिया है वो भी यूज कर सकते हो, वैसे फॉर्मेट एक ही है उसका। Yes, question number 10, take it as homework. अब मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं जो बड़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 10, ये एक मॉड्यूल का क्वेश्चन है। ये जो क्वेश्चन नंबर 10 है मिस्टर अग्रवाल वाला, ये मॉड्यूल का क्वेश्चन है, लेकिन मैं आपको एक अपडेट देना चाहता हूं। अगर आप मॉड्यूल में देखोगे तो इस क्वेश्चन के अंदर में, अगर आप मॉड्यूल में देखोगे तो इस क्वेश्चन के अंदर में उन्होंने जो सोल्यूशन दिया है ये गलत है। उन्होंने जो सोल्यूशन दिया है ये गलत है। वहां पे शायद एक प्रिंटिंग मिस्टेक हुआ है, आप जाकर के देखिएगा। आपका जो नए मॉड्यूल आए हैं मई 22 नवंबर 22 में सेम क्वेश्चन है मिस्टर अग्रवाल वाला, और वहां पे जो उन्होंने, अ, you know computation दिया है ये गलत है। इनफैक्ट अगर आप ध्यान देंगे तो कल हम लोग हमारे ग्रुप पे भी ये पॉइंट डिस्कस कर रहे थे। यस, आइए देखते हैं। मैं, बच्चों ने मेरे से रिक्वेस्ट करी कि सर आप इस क्वेश्चन को क्लास के अंदर में सॉल्व कराइए। मैंने कहा don't worry, इस क्वेश्चन को मैंने ऑलरेडी मेरे क्वेश्चनेयर के अंदर में लिया हुआ है। तो आइए जरा फोकस करते हैं। Mister Agarwal 40 years and resident in India has a total income of 4 crore 50 lakh comprising of long term capital gain, comprising of long term capital gain under section 112A, short term capital gain 111A and other income three lakh thirty thousand, sorry three crore thirty lakhs. अब जरा अगर ध्यान से सुनेंगे, मेरी अदर इनकम, मेरी other income already higher surcharge rate में है।
ऑलरेडी हायर सरचार्ज रेट में है, तो बोलो क्या करेंगे? टेंशन लेने की बात नहीं है। सबसे पहले अगर मैं लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन देखूं तो 54 लाख पे 10% आएगा, या आया 5,40,000। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन देखूं तो पूरे 65 लाख पे 15% आएगा, ये आया 9,75,000। चेक कर लो एक बार। जो मेरी अदर इनकम है उस पर जिस तरीके से नॉर्मल tax कंप्यूट किया जाता है बिल्कुल उसी तरीके से tax कंप्यूट करेंगे। 3 करोड़ 30 लैक्स में से पहले 10 लैक्स तक का tax आपको पता है, बैलेंस पे 30%, 1,12,500 ऐड कर दीजिए, आपका tax पेबल आएगा 97,12,500। चेक करो प्रभु, is this the right answer? तीनों को tax मिला दे तो आएगा 1 करोड़ 12,27,500। एवरीवन प्लीज चेक, कमेंट करके बताइए यस और नो, कमेंट करके बताइए यस और नो। अब बताइए क्या सरचार्ज भी एप्लीकेबल है? यस, सरचार्ज भी एप्लीकेबल होगा। यस, सरचार्ज भी एप्लीकेबल होगा। जो आपका अदर tax है इस पे 25% के हिसाब से, जो आपका अदर tax है इस पे 25% के हिसाब से, और इन दो इनकम पे 15% के हिसाब से। चेक कर लो, 9,75,000 प्लस 5,40,000, 15,15,000 पे 15% के हिसाब से, आपकी अदर इनकम पे 25% के हिसाब से। ये आ गया आपका टोटल tax, उस पे HEC and final tax payable. वहां पे ये जो क्वेश्चन सॉल्व किया गया है 112 के हिसाब से सॉल्व किया गया है, शायद एक प्रिंटिंग मिस्टेक है, 112 ए होना चाहिए। खैर मैंने इस चीज के लिए मेल भी लिखा है इंस्टीट्यूट को और उम्मीद करते हैं कि वो चीज क्या होगी, आ, सही हो जाएगी, पर उसका आंसर ऐसा होना चाहिए। हो गया बेटा? तो आपके मन का एक जो सवाल था, सर प्लीज ये जो मॉड्यूल के अंदर में क्वेश्चन है प्लीज इसको ले लो ना, ऑलरेडी कवर्ड है बेटा, तेरे को टेंशन लेने की जरूरत नहीं, तेरे मास्टर ने ये टेंशन तेरा ऑलरेडी ले लिया है। समझ में आई बात? सो, इससे क्या बात हुई, मॉड्यूल के क्वेश्चन भी हम लोगों ने कंसिडर किए। देखिए मॉड्यूल गीता है, मॉड्यूल गीता है, हम उसको छोड़ नहीं सकते, तो मॉड्यूल के क्वेश्चन भी आपके क्वेश्चनर में कवर है, पास्ट एग्जामिनेशन क्वेश्चन भी इसके अंदर में कवर्ड है, अमेंडमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी इसके अंदर में कवर्ड है। कुछ और करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस इतना कर लो, कुछ भी और करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस इतना कर लो, ठीक है। That's it. आपका chapter number 1 along with question and examples खत्म होता है, along with question and examples खत्म होता है।